नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए लगातार प्रयासरत हूँ। ये न्यूज़ आपका मुजफ्फरपुर से है। bpsc से चयनित शिक्षकों को पहली सैलरी के लिए करना होगा इंतजार, भुगतान में दो सप्ताह और लगेगा। जहां पर के के पाठक जी कह रहे हैं कि लगातार जल्द से जल्द वेतन आप सभी को दिया जाएगा और यहां पर कहा जा रहा है कि दो सप्ताह आपको और इंतजार करना होगा। जन्म तिथि के बदले योगदान तिथि को शिक्षकों ने बनाया रिटायरमेंट का आधार, इसलिए आवेदन हो गया रद्द। स्वाभाविक है, जन्म तिथि से ही आपका रिटायरमेंट जो है वो निर्धारित होगा, ना कि आपने जिस दिन योगदान किया है उस तिथि से। इसलिए दोबारा प्रक्रिया अब यहाँ पर लगेगी, इसलिए इसमें समय लगने की पूरी संभावना दिखाई दे रही है। bpsc से चयनित शिक्षकों को अपनी पहली सैलरी के लिए इंतजार करना पड़ सकता है। विभाग की ओर से पूर्व में दिसंबर के पहले सप्ताह तक उन्हें वेतन जारी करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था, लेकिन जिले में अब भी काफ़ी संख्या में शिक्षकों का प्राण जनरेट नहीं हो सका है और जिले में अब तक प्राण जनरेट करने वाले शिक्षकों की संख्या तीन हजार तीन सौ संतानवे है, लेकिन इसमें कई कारणों से गलत एंट्री दर्ज हुई है। इस कारण इसे जो है वह अप्रूव्ड कर नहीं किया गया है। ऐसे में जिलों में करीब दो सप्ताह सॉरी जिले में करीब दो सप्ताह या इससे अधिक का समय लग सकता है। प्राण जनरेट करने के क्रम में शिक्षकों को पोर्टल पर दिए गए कॉलम में दूसरी तरफ यहाँ पर जो विचार किया जा रहा है वो आप सभी के सामने में है। सी एफ एम एस से पेमेंट पर भी विचार। दूसरी ओर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने दो दिन पहले वीसी के क्रम में सभी जिलों को निर्देश जारी किया है कि योगदान कर चुके नब्बे हजार शिक्षकों और अगले चरणों में योगदान करने वाले शिक्षकों को एच आर एम एस की जगह पुराने C F M S system से ही वेतन का भुगतान करने की बात कही थी। तो यहाँ पर नब्बे हजार शिक्षकों ने योगदान किया है, ये बात स्पष्ट हो गया। और के के पाठक जी का कहना है कि लगभग नब्बे हजार जो शिक्षक योगदान किए हैं उनका वेतन भुगतान होगा, तो किस प्रकार से होगा, यहाँ पर सिस्टम की भी बात की गई है। साथ ही उनके प्राण के आधार पर मैनुअली कटौती करते हुए उनके पेंशन खाते में भुगतान की व्यवस्था बनाने पर सहमति जताई थी। हालांकि अब आने वाले दिनों में जिला शिक्षा विभाग की ओर से इस विकल्प पर काम करना जो है वो पड़ सकता है। तो नब्बे हजार ने योगदान किया है, यहाँ पर भी स्पष्ट हो गया कि एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस में से नब्बे हजार ने योगदान किया है और यहाँ पर तीस हजार प्लस सीट जो है वो खाली रह गया, जिस पर पूरक परिणाम जारी करना था। लेकिन देखिए आप सभी के बीच में आज जो है वो सैंतालीस सौ पर पूरक परिणाम जारी करने की बात कही गई है। देखते हैं कब तक इस पर परिणाम आता है। आगे जो भी सीट बचेगी उस पर भी पूरक परिणाम के लिए हम सभी आवाज़ अपनी बुलंद करेंगे, क्योंकि जरूरी है। एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षकों को नौकरी मिलना जो है वो जरूरी है। शिक्षक अभ्यर्थी लगातार खाली फॉर्म भरेंगे, ये कहीं से भी उचित नहीं होगा। ये तीस हजार यदि इस बहाली में आ जाते हैं तो आगे की बहाली में आप समझ लीजिए कि तीस हजार सीट जो है वो बढ़ गई। तो यहाँ पर हम सभी को थोड़ा सा प्रयास और करना होगा। अभी परीक्षा आप लोग दे दीजिए, क्योंकि परीक्षा की तिथि बहुत नज़दीक है। अभी ज़्यादा हम सभी को उतावला नहीं होना है, अभी ज़्यादा हम सभी को परेशान भी नहीं होना है। अभी परीक्षा नज़दीक है, परीक्षा दे दीजिए। उसके बाद आपके हाथों में इधर भी लड्डू और उधर भी लड्डू, दो तरफ लड्डू है। आप किधर जाना चाहिएगा वो आप ही तय कीजिएगा। यदि यहाँ पर आपको रिक्ति दिखाई देगी तो सप्लीमेंट्री रिजल्ट के लिए हम सभी को प्रयास करना होगा और करेंगे, क्योंकि ये परंपरा फिर आगे की बहाली में भी आने वाली है, एक साथी का तीन जगह रिजल्ट, तो वहाँ भी सीट खाली रहेगा। तो इसलिए हम सभी को एकजुट होकर के आगे काम करना होगा। पंद्रह तारीख तक हम सभी को अभी परीक्षा पर ध्यान देना है, क्योंकि आप सभी परीक्षा का फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं, तो अभी ज़्यादा चिंता मत कीजिए, जो होगा आगे सब कुछ अच्छा होगा। आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, यही आपसे निवेदन रहता है प्रत्येक वीडियो में।